आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस क्वेश्चन में बोला गया a uniform rod of mass m and length L carrying current carrying a charge q uniformly distributed over its length is rotated with a constant velocity omega about its midpoint perpendicular to the rod. Its magnetic moment is. So हमें एक रॉड गिवन है तो रॉड बना लेते हैं। इस रॉड का मास जो दे रखा है वो m है, इसकी लेंथ जो दे रखी है वो L दे रखी है और जो चार्ज दे रखा है वो Q दे रखा है। सो चार्ज इस पे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है और इसको इसके मिड पॉइंट के अबाउट रोटेट करा देते हैं कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से। तो देखो हम लोग मान लेते हैं कि इसके मिड पॉइंट से x डिस्टेंस पर एक dx एलिमेंट सपोज कर लेते हैं। सो ये dx एलिमेंट हो गया। इसमें हम लोग dq कैसे लिखना चाहेंगे, dq अगर लिखना चाहें तो वो कैसे लिखेंगे? So total charge divided by total length और मल्टीप्लाइड बाय स्मॉल लेंथ यानी dx। तो यहाँ से कितना निकल आएगा, dq निकल आएगा। तो अब हमें dq पता चल गया। तो देखो Magnetic moment कभी भी निकालना हो, Magnetic moment उसको म्यू से डिनोट करते हैं। उसके फॉर्मूला क्या होता है, आई मल्टीप्लाइड बाय एरिया। अब इसमें एरिया वगैरह कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए देखो कि जो ये dq एलिमेंट है ये क्या करेगा, ऐसे ऐसे खाली dq को अभी देखो तो ये dq क्या बनाएगा, ऐसे सर्कुलर लूप में ऐसे घूमेगा, ठीक है, ऐसे ऐसे ये सर्कुलर लूप एक बना लेगा। तो उसमें जब ये dq घूमेगा तो क्या होगा, ये चार्ज है बेसिकली, तो चार्ज जब घूमता है तो क्या होती है, करंट हमारी प्रोड्यूस होती है। तो करंट जितनी प्रोड्यूस होगी उसको हम लोग मान लेते हैं कि ये DI element, elemental current produce हो रही है, DI कितनी प्रोड्यूस हो रही है, so dQ multiplied by frequency होती है, जितने फ्रीक्वेंसी से ये घूम रही है, हमारे हमारा एलिमेंट dQ जितनी फ्रीक्वेंसी से घूम रहा है और उसको हम लोग F से डिनोट कर रहे हैं। तो यहाँ से DI, DI निकल आएगा एलिमेंटल करंट। सो अगर हम लोग इस एलिमेंट का Magnetic moment लिखें तो उसको कैसे लिखेंगे, current multiplied by elemental current multiplied by area. अब एरिया क्या होगा, एरिया ऑफ लूप होगा, जिस लूप में ये मूव कर रहा है। सो एरिया ऑफ लूप क्या होगा, ये पूरा लूप होगा, ये पूरा लूप इसका एरिया हो जाएगा। इसकी डिस्टेंस कितनी है सेंटर से, x है, तो यहाँ से एरिया लिखेंगे तो पाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो पाई एक्स स्क्वायर इसका एरिया हो गया। और डी आई हम लोग कैसे लिखेंगे, डी आई लिखने के लिए डी क्यू इंटू फ्रीक्वेंसी लिखेंगे, और यहाँ पे डी क्यू लिख दिया और फ्रीक्वेंसी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ओमेगा अपॉन टू पाई लिख सकते हैं।
और डी क्यू की वैल्यू हमने ये सब्सटीट्यूट कर देंगे Q by L into d x. तो यहाँ पे डी क्यू की वैल्यू ये pi x square omega upon two pi, d Q की value Q by L into d x substitute कर दिया। यहाँ से हमारा पाई और पाई कट जाएगा, तो देखो कितना बचा, omega Q by L, omega Q by two L और एक्स स्क्वायर डी एक्स। ये हमारा डी म्यू की वैल्यू आ गई। अब इसको इंटीग्रेट करेंगे जीरो से म्यू और इसको इंटीग्रेट करेंगे, देखो एक्स हमने मिड पॉइंट से लिया है, तो मिड पॉइंट से लिया हुआ है तो इधर कितना होगा, इधर माइनस एल बाई टू होगा पूरा, ये पूरी डिस्टेंस कितनी होगी, माइनस एल बाई टू होगा, और इधर कितना होगा, ये प्लस एल बाई टू होगा, ये कितना होगा, ये प्लस एल बाई टू होगा। तो हम लोग इसको इंटीग्रेट कर देंगे माइनस एल बाई टू से लेकर के प्लस एल बाई टू तक। तो देखो यहाँ से इंटीग्रेट करने के बाद omega Q by two L ये हो जाएगा, और इधर हो जाएगा x cube by three, limits put कर देंगे माइनस एल बाई टू से प्लस एल बाई टू तक। तो यहाँ पर हमारा म्यू कितना निकल के आता है, omega Q L square divided by twenty four. So ये हमारा म्यू का आंसर हो जाता है। सो अगर आप ऑप्शंस को मैच करें सो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।